बिस्मिल्ला है रख्मानि ररहीम अस्सलाम अलेकुम क्लास प्रियर टू अच्छा कमाँ टापिक है 2.10 डेटा स्टोरेज वी विल्लाव डिस्कास हाओ इस अस्टोरेज अब हम यह दिखेंगे के हमारे पास कम्पृटर की मेमरी में डेटा स्टोर कैसे हो सकता है when a computer is built जब अध्र को बनाया जाता है इसमें मुथिफ mystery locations को अध्रक्ट को प्लग दिए जाता है इस location गीवन है address हर location एक address होता है उसका कोई number होता है computer use these addresses to reach the required data computer अध्रेस को use करता है उस ज़िपेंगे पहुंचने के लिए पॉल्से होती हैं जो कि system की memory में locate होती हैं a bit is reserved from binary digit a bit is derived from binary digit निक बिट को हम binary digit भी कहते हैं हम यह भी कह सकते है bit stand for binary digit computer का यह सबसे smallest unit है और इसमें या तो one होगी या zero होगी one के लिए on, zero के लिए off this means, इसका मतलब है that odd data in computer is stored in the form of electronic pulses इस से यह जारे था के थारे data pulses की form में save रता है the size of a computer memory is measured by a amount of electronic signals that can be stored in it computer memory के अंदर जो signals travel करते हैं उनको हम measure करके अपनी memory के अंदर data को store करते हैं but the memory is not measured in bits लेकिन memory तो bits ने measure नहीं होती larger unit called bytes are used लेकर इसमें bytes को use करते हैं bytes के चीज़ है byte is usually a combination of 8 bit each byte represents a character on a keyboard हर byte को पर एक character रोता है this is the byte of the letter C 11000011 the 8 division in the diagram are the memory location in CPU 8 division है each location store are 1 bit हर location को पर 1 bit store रही है अब combination of 8 bit के है वो एक byte बना रही है the number of bit provided on each memory location is एक रही है as the world length यनिके 8 bit की एक byte है यनिके एक word जो है वो एक byte का हो सकता है हम कह सकते है को चल तक when we talk about memory size जब memory के size के बारे में बात करते हैं तो हम बस kilobyte, megabyte, gigabyte और terabyte का जिकर होता है आपने सुना भी होगा यनिके एक bit में दो डिजिट्स होते है आठ bit की एक byte होती है एक kilobyte में 1024 bytes होती है यनिके 1024 bytes होती है 1 MB, megabytes में 1024 kilobyte होती है approximately 1 million bytes कह सकते हैं 1 GB यनिके gigabyte 1024, 1024 MB, megabytes approximately 1 billion और 1 TB, terabytes 1024 GB, approximately 1 trillion bytes होती है एक केंपुरेटर को ज़्यादा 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 प्रोसेस करना पड़ता है तो उसको ज़्यादा storage और ज़्यादा capacity की ज़रूर होती है This means that a lot of equipment become outdated and user जिस वजाद से वह से ऐसे चीज़े होती है जिनको हम ऐसा ऐसा यूज़ करना छोड़ देते हैं क्योंकि वह पुड़ानी हो ज़्यादा है और वह यूज़ेस हो ज़्यादा है आपको मोबाइल है आप उसमें थाड़ 2 GB का कार्ड यूज़ कर रहे हो आपको मेमरी ज्यादा चाहिए तो आप क्या करोगे उस कार्ड को निकालके आपने आप मेमरी कार्ड उसमें जट कर दोगे 128 GB का यह एक्सेंपल हम ले सकते हैं कि हमें अब पुड़ाना कार्ड हम उसको वह माले कोई यूसफुल नहीं है पुड़ाना हो चुका है पड़ारेगा लेकिन मैं यह कहता हूँ कि पुड़ाने चीज़ जहां उनको भी हम यूज़ कर सकते हैं I hope साब को इसके समझ आगी होगी अपना ख्याल रखिएगा अपने इसको लिखना भी है थिंक्यू अला हाफिज